हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है हर उस स्टूडेंट के लिए जिसका CA Final May 2024 में या नवंबर 2024 में एग्जाम है। दोस्तों ये वीडियो एकदम ध्यान से सुनना, अंत तक सुनना, और आप लोगों के लिए ये जानना बहुत रेलेवेंट है कि अब सर आपके CA Final में सिर्फ छह सब्जेक्ट हो गए, जिसमें से सिक्स सब्जेक्ट जो है उसमें बहुत सारे केस स्टडीज वगैरह आने वाले हैं। और मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं आपसे आप लोगों के पेपर फोर के बारे में, डायरेक्ट टैक्स के बारे में, कि ये सारे जो छह सब्जेक्ट हैं इसमें सबसे बड़ा पेन पॉइंट आज के डेट में स्टूडेंट का है डायरेक्ट टैक्स, कि भैया समझ सब में आत, सब आता है, मजा सब में आता है, सारे कॉन्सेप्ट अच्छे लगते हैं, लेकिन सर एग्जाम में ऐसा क्या होता है कि डीटी में बच्चा 25, 28, 29, 30 ऐसे मार्क्स ला रहे हैं, रैंक लाने वाले बच्चे भी 65, 70 ये सारे स्कोर कर रहे हैं। So what is the pain point, what is going wrong, and that is the question that I am here to answer. दोस्तों क्या होता है डीटी में, आप जब अभी डीटी पढ़ना शुरू करने वाले हैं, आप डीटी पढ़ रहे हैं, तो ये चीजें आपको पहले से पता होनी चाहिए, ताकि अगर प्रॉब्लम पता रहेगी तो ही आप इसको क्या कर सकेंगे, सॉल्व कर सकेंगे। मैं आपको बताऊंगा सबसे पहली चीज क्या होती है डीटी करने के लिए, कि आप उसकी प्रॉपर क्लासेस लगाए, उसको प्रॉपर समझे कि डीटी जो एक्ट है वो बना क्यों, प्रोविजन क्यों लाया गया, क्यों किसी चीज को हम किस तरीके से अमेंडमेंट आता है, ये सारी चीजें आप समझे। पर दोस्तों होता क्या है, आप लोग क्लासेस तो ले लेते हो, कोई भी फैकल्टी की चाहे क्लासेस ले लो, पर आप रिकॉर्डेड लेते हो और रिकॉर्डेड लेक्चर 70-80 घंटे देखने के बाद आप उसमें ढील छोड़ देते हो, और ढील छोड़ने के बाद आपका जैसे जैसे एग्जाम करीब आता है, समय कम होता है, तो या तो उसी फैकल्टी की फिर आप फास्ट ट्रैक लेते हो या फिर आप यूट्यूब में रिवीजन वीडियो देखते हो। अब दोस्तों मेरे को एक बात बताओ, हमारे लाइफ का एम है CA करना। CA करने के लिए हमको बोला गया है भाई फाइनल क्लियर करना है, फाइनल क्लियर करने के लिए छह सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, ये हमारे लाइफ का प्राइमरी गोल है। तुम बताओ जो लाइफ का प्राइमरी गोल है उसके लिए समय नहीं होना क्या अच्छी चीज है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। ये इसलिए होता है क्योंकि हम अपने सारे ये प्रोक्रास्टिनेशन की वजह से होता है कि हम बस डीले कर रहे हैं, आज का लेक्चर कल देख लेंगे, कल का परसों देख लेंगे, और यही चलता रहता है। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है क्लासेस। दूसरी प्रॉब्लम है दोस्तों आप लोगों का volume of syllabus. Volume of syllabus मतलब सर अनंत काल, मतलब इतना बड़ा सिलेबस है, ऐसा लगता है अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, फिर लगता है और बचा है, और बचा है, और बचा है। तो भैया ये सिलेबस जो है खत्म ही नहीं होता है, ये दर्द खत्म काहे नहीं होता बे? तो ये वही बात है सर, सिलेबस जो है वो खत्म ही नहीं होता है। और तीसरा सर बहुत सारी छोटी छोटी बारीकियां हैं जिससे ये लोग बहुत प्यारा एमसीक्यू बनाते हैं। और एक बात समझो, डायरेक्ट टैक्स का क्वेश्चन बनाने वाले जितने भी लोग हैं वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, डायरेक्ट टैक्स में बहुत ज्यादा प्रैक्टिस होता है, तो इन लोगों का नॉलेज लेवल बहुत हाई है, तो ये लोग क्वेश्चन बहुत डेप्थ में फ्रेम कर सकते हैं क्योंकि ये लोग प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखते हैं। तो क्योंकि डायरेक्ट टैक्स एक CA का कोर होता है ना, इसीलिए वो क्या करते हैं, इतने सारे क्वेश्चन फ्रेम कर पाते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है सर, इतना पढ़ लेते हैं फिर भी हमें याद नहीं रहता, इतना पढ़ लेते फिर भी याद नहीं रहता, पढ़ लिया छोटी छोटी चीजें याद कैसे रखे। और सबसे लास्ट प्रॉब्लम क्या है दोस्तों कि सर इतना सब कर भी लिया मान लो, तो डेढ़ दिन में इतना हैवी सिलेबस रिवीजन कैसे होगा? तो दोस्तों ये सारे प्रॉब्लम का मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए दी अल्टीमेट सोल्यूशन। प्लीज मेरी बात सुनना, हाँ जी हाँ सही समझा आपने, ये एक प्रमोशन वीडियो है जहां पे मैं अपनी बैच लॉन्च का अनाउंसमेंट करने वाला हूं। पर यहां तक आ गए हो तो मेरी बात सुनी लो, जब प्रॉब्लम समझ गए तो सोल्यूशन भी समझो। दोस्तों आप लोगों का सबसे पहला प्रॉब्लम क्या था कि सर क्लासेस जो है वो हम लोगों को समय पे खत्म नहीं होती। कोई बात नहीं, मैं आप लोगों के लिए एक नया LIVE BATCH ला रहा हूं फोर्थ दिसंबर से। अब दोस्तों मैंने जब अपनी डीटी की क्लासेस करी थी ना, तो मैंने मुंबई से फेस टू फेस क्लास करी थी। फेस टू फेस क्लास में एक अलग ही डिसिप्लिन बनता है। तब ये रिकॉर्डेड का, बैकअप का, ये सब का चोचले नहीं थे। तो उससे क्या होता है, उससे तुम लोगों का डिसिप्लिन बना रहता है कि हाँ भैया हम तो लाइव ही करेंगे, हमको किसी भी तरह का बैकअप नहीं मिलेगा। अब जो LIVE BATCH होगा ना, उसमें मैं आप लोगों को पॉइंट फाइव व्यूज का बैकअप दूंगा। तो कभी कभार अगर आपने मान लो नहीं देख पाए तो आप इसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करोगे, आप लाइव अटेंड करने की कोशिश करोगे, क्योंकि आपको डर है कि भैया लाइव नहीं देखूंगा तो रिकॉर्डेड में लिमिटेड व्यूज है। भैया आप मेरे को बोलोगे ना सर आप प्लीज मेरा व्यूज बढ़ा दो, मैं बढ़ा दूंगा, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर अगर ये चीज आपको बोलनी है, आप मेरे को शुरू में बोलोगे तो ही मैं बढ़ाऊंगा, क्योंकि बाद में आगे चल के जब बैकलॉग होगा तुम मेरे को बढ़ाने बोल दोगे तो, तो इसकी वैल्यू ही नहीं बची। पर दोस्तों शुरू में आप लोगों का जो इस वाले बैच का व्यूज रहेगा, बाद में रिकॉर्डेड अलग से जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर LIVE BATCH का जो व्यूज रहेगा वो पॉइंट फाइव व्यूज रहेंगे, ताकि आप जो है उसमें लाइव अटेंड करो और बिल्कुल भी उसको मिस ना करो। मेरे साथ डिसिप्लिन के साथ साथ फोर्थ दिसंबर से लेकर के वैलेंटाइंस डे तक, यानी कि फोर्टीन फरवरी तक आप मेरे साथ बैच खत्म कर लो। उसमें बीच में जो भी छुट्टी है वो सारी प्लान है, वो आप लोगों को बता दी जाएगी। मंडे टू सैटरडे बैच रहेगा। दोस्तों ये जो बैच की सबसे बड़ी खासियत होने वाली है इसमें यह है कि बैच का टाइमिंग आप लोगों के शेड्यूल को बहुत ध्यान में रख के रखा गया है। दिसंबर और जनवरी का समय है, दिसंबर में तो आपका ऑफिस एकदम हल्के में रहता है थोड़ा सा, पर एट द सेम टाइम अगर मैं सुबह सात की बैच अनाउंस करता ना, शुरू के पांच दिन तुम जोश में कर लेते जैसे मैं कर लेता, आगे आने के बाद मैं ढीला पड़ ही जाता। तो इसलिए मैंने बैच का टाइमिंग रखा है शाम के आठ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे तक। अगर मान लो आप बोल रहे हो कि मैं ऑफिस से सर घर पहुंच ही नहीं पाता, अरे राजा पहुंचना पड़ेगा। अब हमारी एक्सट्रीम प्रायोरिटी हमारी एग्जाम होनी चाहिए। ऑफिस वालों को कितना भी करके दे दो कम ही लगेगा उनको, तो भैया हमारी एक्सट्रीम प्रायोरिटी exams होनी चाहिए। तो आठ बजे मांग रहे हैं ना, मैंने सात भी नहीं रखा, इसलिए मैंने आठ बजे से रखा कि आ-, हम सेवन थर्टी तक घर आएंगे, रिविजन करेंगे, आठ बजे बैठेंगे, साढ़े दस बजे तक पढ़ेंगे और उसके बाद हम जो है डिनर विनर कर लेंगे। और दोस्तों उसके बाद मैंने क्या कहा, ये जो इतना बड़ा सिलेबस है उसको कैसे मैनेज करेंगे। सर देखो सिलेबस तो आईसीएआई ने बनाया है, पर इतनी छोटी-छोटी चीजें वो कैसे याद रहेगी। तो दोस्तों मैं आप लोगों को क्लास के दौरान बहुत सारे समरीज बनाने वाला हूं, बहुत सारे ऐसे समरीज जो अगर आपने law के लेक्चर्स मेरे से लिए हैं तो आपने देखा होगा, जो best part of ultimate solution है लास्ट में, उसी तरह की डीटी की बहुत सारी समरीज आपको क्लास में बना के देने वाला हूं। इससे आपको बहुत सारी छोटी-छोटी चीजें याद करने में और एमसीक्यूज में बहुत हेल्प होने वाला है। सर याद नहीं रहता, उसका एक और सोल्यूशन निकाला है मैंने, रिविजन ऑडियो। जैसे आपका law में बुला सीरीज है, वैसे टैक्स में आपका टैक्स शॉर्ट्स है, और ये टैक्स शॉर्ट्स जो है थर्टी सिक्सटी एम एल वाला नहीं भाई, ये सेकंड्स और मिनट्स वाला शॉर्ट्स है। सर इसमें शॉर्ट्स में क्या होता है, एकदम शॉर्ट में मैंने वो जो टैक्स का shorts S H O T S.
टैक्स शॉर्ट्स। तो भैया ये जो होता है इसमें मैं क्या करवाता हूँ, आपको रिवीजन करवा के दूँगा एकदम शॉर्ट में, रिवीजन ऑडियो में, तो आपको कॉन्सेप्ट्स में बहुत ग्रिप आएगा। और दोस्तों last one and half day revision के लिए मैं आप लोगों को इस बैच के साथ द अल्टीमेट सोल्यूशन की बुक भी देने वाला हूँ, जो इसमें आपको समरी नोट्स और क्वेश्चन बैंक दोनों आएँगे। दोस्तों जो समरी नोट्स है उसमें आईसीआई मॉड्यूल का जो नया वाला है उसका पूरा हंड्रेड परसेंट कवरेज मिलेगा आपको, और वो भी सिर्फ थ्री हंड्रेड पेजेस में। और दोस्तों जो आपकी क्वेश्चन बैंक रहेगी उसमें पिछले पास दस अटेम्प्ट के क्वेश्चंस एकदम फुल्ली प्रेजेंटेड और अपडेटेड है, और आपको वो क्वेश्चन बैंक भी बहुत हेल्प करेगा। तो ये दोनों किताबें आपको मिलने वाली है। अब सर इस बैच के बारे में मैं आपको थोड़ा सा और डिटेल बता दूँ। दोस्तों सुनना मेरी बात, टाइमिंग हो गया, लाइव बैच का डिसिप्लिन आपको मिलेगा, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव बैच होगा। क्या ये एग्जाम ओरिएंटेड है? मैं ये कहूँगा ना तो ये एग्जाम ओरिएंटेड है, ना तो ये फास्ट ट्रैक है, ना तो रेगुलर है। ये उतना है जितना आपको चाहिए भाई। जो प्रोविजन इंपॉर्टेंट है उसमें सर थोड़ा तनिक तनिक ज्यादा समझा दो, सर जो प्रोविजन नहीं आ रहा है पाँच साल से तनिक तनिक समझा दो, पर सर ये वही बैच है जो आप लोगों को जिसकी जरूरत है। नाम देने से कुछ नहीं बदलने वाला, इस रिश्ते को बिना नाम के ही रहने दो। सर आपको इस बैच के साथ क्लास में बहुत सारा स्क्रिबल भी करवाया जाएगा, जहाँ पे आप कॉन्सेप्ट्स मेरे साथ बनाओगे तो आपका अच्छा खासा फेयर नोट्स भी बनेगा, क्वेश्चन बैंक भी मिलेंगे और एमसीक्यूज भी करवाए जाएँगे, रिवीजन वीडियोस भी मिलेगा, रिवीजन ऑडियोज भी मिलेगा, एग्जाम तक का पूरा सपोर्ट मिलेगा आप लोगों को, अमेंडमेंट से लेकर के सारी चीजें तक आपको जब भी आपका एग्जाम है तब तक का सपोर्ट मिलेगा। और आप लोगों को इसके साथ साथ चार प्लान्ड टेस्ट मिलेंगे मॉड्यूल वाइज, और एक आपको पूरे चैप्टर पूरे डीटी का टेस्ट मिलेगा, पाँच के पाँच टेस्ट मिलेंगे, और अगर हो सकेगा तो आपके टेस्ट को चेक करवा के भी मैं लूँगा। तो दोस्तों ये आप लोगों का पूरा का पूरा CA Final का डायरेक्ट टैक्स है। यहाँ तक जिन्होंने सुना दोस्तों एक बार इसको कंसिडर जरूर करना, क्योंकि आप ये समझो कि आपने अगर मेरी law में मेहनत देखी है तो आप लोगों को कहीं अगर ऐसा लगता है कि law पढ़ाने वाला टीचर अभी डीटी पढ़ा रहा है, तो बस ये समझो law भी मैंने एक ही साल, एक साल डेढ़ साल पहले ही शुरू किया था। एक साल डेढ़ साल में इतनी मेहनत करी कि तुम मेरे को law के प्रोफेसर की तरह जानने लग गए। तो अब मेहनत करने का समय है डायरेक्ट टैक्स में, और डायरेक्ट टैक्स law में तो फिर भी एग्जेम्पशन नहीं आए थे CA Final में, मेरे को डायरेक्ट टैक्स में तो एग्जेम्पशन भी थे। तो I am going to teach you the rankers way to ace your exam and I promise you that you are going to thoroughly enjoy this batch which is starting from fourth of December. I really hope that you place your trust on me once again and we will nail it this time. So दोस्तों नीचे जाकर के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, कमेंट में, वहाँ पे जाकर के आप वो लिंक लीजिए और रजिस्टर कर लीजिए। थर्टीएथ नवंबर तक आप लोगों का अर्ली बर्ड प्राइसेस है, जिसमें आपको बैच जो है वो ट्रिप थ्री ट्रिपल नाइन में मिल जाएगी और उसके बाद बैच जो है वो फोर ट्रिपल नाइन की हो जाएगी। तो दोस्तों मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्द। Thank you so much for your time and watching. Thank you for watching this video. यहाँ तक पहुँचे हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। This is your CA buddy Shubham Singhal signing off.